Hello student, welcome to my YouTube channel Excellent Success Group. तो स्टूडेंट आज हम डिस्कस करेंगे क्लास एट में chapter fourteen factorisation chapter fourteen factorisation के N C E R T example. Example number thirteen दे रखा है do the following division. हमें डिवाइड करना है। तो पहले पार्ट में हमें दे रखा है माइनस का ट्वेंटी की पावर एक्स की पावर फोर टेन एक्स की पावर टू। ठीक है, तो जो न्यूमेरिकल वैल्यू उनका तो डिवाइड इजीली हो जाएगा, जो वेरिएबल वाले नंबर है उनको कैसे करेंगे। चैप्टर ट्वेल्व में हमने पढ़ा था जब हमारे फ्रैक्शन में हो कोई वेरिएबल, पावर उनकी जो मर्जी हो, ठीक है, तो पावर क्या कर देंगे माइनस, यानी कि एम माइनस में एन कर देंगे। जैसे मैंने एग्जांपल लिया है एट की पावर फाइव एट की पावर टू, दोनों का बेस सेम है, तो पाँच पाँच में से दो माइनस किया कितना आ गया, तीन निकल गया आ गया। क्लियर। तो इसी कंसेप्ट का यूज़ करते हैं हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखो मैंने टेन में इसका डिवाइड दिया, टेन टू ज़ा ट्वेंटी आया, माइनस का टू, पावर चार है, चार में से दो को माइनस कर दें कितना बचेगा दो। ये हमारा डिवीजन करने के बाद क्वोशेंट हो जाएगा। क्लियर। सेकंड पार्ट देखो seven x square y square z square, यहाँ fourteen x y and z. देखो सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, कितना बचा वन बाई टू। ऊपर पावर दो है नीचे एक है, दो में से एक माइनस करेंगे एक बचेगी, ऊपर दो है नीचे एक है, दो में से एक गया एक बचेगी, दो है नीचे एक है, दो में से एक गया एक बचेगी। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, डिवाइड देने के बाद अब हम डिस्कस करेंगे example number fourteen. Example number fourteen बोला है कि डिवाइड करना है यूजिंग the both method, दोनों मेथड का यूज़ करते हुए। पहला मेथड देखो जिसके अंदर हम इसको कॉमन लेके सॉल्व करेंगे। हमें दे रखा है twenty four x square y z x y square z x y z square. Clear. नीचे दे रखा है एट एक्स वाई जेड। अब इसमें हम क्या करेंगे, जो कॉमन निकला उसको कॉमन निकालना। कॉमन निकालने का तरीका हमें ये देखना है जो वेरिएबल तीनों में है, सबसे पहले तीनों में होना ज़रूरी है, उसके बाद तीनों में सबसे लोवेस्ट पावर देखनी है। पावर दो है, एक है, एक है, तो लोवेस्ट पावर कितनी हुई वन हुई, वन कॉमन लेंगे। वाई की पावर वन है, टू है, वन है, लोवेस्ट पावर कितनी है वन है, वन कॉमन लेंगे। जेड की पावर वन है, वन है, टू है, तो लोवेस्ट कितनी है वन है, वन कॉमन लेंगे। दो में से एक बाहर निकाल ली, अंदर अभी भी एक बची हुई है, एक बाहर आ गई, जेड भी बाहर आ गई, एक बाहर आ गई, दो थी, एक बाहर आ गई, एक रह गई, जेड है बाहर आ गई, एक्स की पावर वन बाहर आ गई, वाई बाहर आ गया, जेड की पावर टू है, एक बाहर आ गई, अंदर एक रह गई। Divide by eight x y z, x y z से एक्स वाई जेड गया, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, आंसर आ गया three x plus y plus z. ये हमारा मेथड नंबर वन यहाँ पे कंप्लीट होता है। क्लियर। अब डिस्कस करेंगे मेथड नंबर टू को। यहाँ लिखा मैंने Method number two, ये जो हमारी टर्म है twenty four x square y z x y square z x y z square and divide by eight x y z. इसमें हम क्या करेंगे, पहले ट्वेंटी फोर को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, twenty four x square y z, twenty four को इससे मल्टीप्लाई करेंगे, twenty four x y square z, twenty four को इससे मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि तीनों के बाहर मल्टीप्लाई है, एक्स वाई जेड स्क्वायर। अब देखो एट एक्स वाई जेड है वो इन सभी के नीचे है, eight x y z, clear. तीनों के नीचे, तीनों के नीचे हम इसको अलग अलग कर लेंगे, twenty four x square y z eight x y z, twenty four eight twenty four x y square z eight x y z, twenty four x y z square upon में एट एक्स वाई जेड लिख दिया। लिखने के बाद देखो एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर आया, थ्री लिखा हमने, ठीक। ऊपर पावर दो नीचे एक है, डिवाइड में पावर माइनस होती है, दो में से एक गया कितना बचा, एक बचा, एक में से एक गया जीरो, जीरो की पहले वैल्यू वन होती है, वन को मल्टीप्लाई करो सेम रहेगा, वन में से वन गया जीरो। एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, थ्री आया, एक्स की पावर वन, एक्स की पावर वन, वन में से वन गया जीरो, दो में से एक गया एक बचेगा, एक में से एक गया जीरो, जीरो की वैल्यू वन होती है। इसमें डिवाइड थी एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, एक में से एक पावर गई जीरो, जीरो की वैल्यू वन, वाई में से वन में से वन गया जीरो, जीरो की वैल्यू वन, टू में से वन माइनस किया वन, ठीक है। तीनों में क्या आ रहा है three x three by three z, तीन कॉमन आ रहा कॉमन निकाल लिया, x plus y plus z, ये हमारा इसका सॉल्यूशन हो जाएगा एग्जाम्पल नंबर फोर्टीन का। अब हम डिस्कस करेंगे example number fifteen. Example number fifteen में दे रखा हमें डिवाइड फोर्टी फोर एक्स की power four minus five x की cube minus twenty four x square divide by eleven x minus x minus में एट। तो चलो इसको इस फॉर्म में रख देते हैं, फोर्टी फोर एक्स की पावर फोर फाइव एक्स की cube twenty four x square divide by eleven x x minus में एट। सबसे पहले दोनों में से जो कॉमन निकल गया कॉमन निकालेंगे। पावर चार है, तीन है, दो है, तो लोएस्ट पावर को कॉमन निकालना है, यानी दो तीनों में से कॉमन निकाली जा सकती है। चार में से दो बाहर आ गई, अंदर दो बची, तीन में से दो बाहर आ गई, एक बची, दो थी दो की दो बाहर आ गई, सिर्फ ट्वेंटी फोर बचा। इलेवन एक्स एक्स माइनस में एट, इलेवन फोर जा फोर्टी फोर, ऊपर दो है, दो में से एक माइनस कर देंगे, कितनी बचेगी, एक बचेगी, x square five x minus twenty four, नीचे बचा हुआ है एक्स माइनस में एट। अब जो ये इक्वेशन हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, पावर दो एक जीरो, कुछ भी नहीं तो जीरो मानेंगे। इसको सॉल्व करने का तरीका था, फर्स्ट वाले को लास्ट वाले से मल्टीप्लाई करो, कितना है माइनस का ट्वेंटी फोर एक्स स्क्वायर, दो नंबर ऐसे ढूंढो, मल्टीप्लाई करने पे ट्वेंटी फोर आए प्लस ये माइनस करने पे फाइव आए, तो ट्वेंटी फोर देखो कब कब आता है, ट्वेंटी फोर वन ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, ये कंडीशन है ट्वेंटी फोर आने की। चेक करना है प्लस माइनस करने पे फाइव कौन देगा। चौबीस और एक पच्चीस नहीं आया, चौबीस में से एक गया तेईस नहीं आया, बारह और दो चौदह नहीं आया, बारह में से दो गया दस नहीं आया, छः और चार दस नहीं आया, छः में से चार गया दो नहीं आया, आठ में से पाँच तीन गया पाँच आ गया, यानी फैक्टर कौन होंगे आठ और तीन होंगे। यहाँ फोर एक्स बचा हुआ है। पहले और आखिरी के नंबर को सेम लिख देना है। हमें मिला है एट एक्स और थ्री एक्स, हमें चाहिए माइनस का फाइव, तो बड़े वाले नंबर को माइनस कर लो, छोटे वाले को प्लस कर लो। क्यों? एक माइनस का होगा एक प्लस का हमेशा माइनस होगा। आठ में से तीन के पाँच, बड़ा कौन है माइनस का तो निशान है माइनस का। इन दोनों को एक साथ, इन दोनों को एक साथ लेना है। दोनों में एक्स कॉमन आ रहा, कॉमन निकाला, दो थे एक बाहर आ गया एक अंदर आ गया, एक्स बाहर आ गया एट बच गया। थ्री का डिवाइड जा रहा है दोनों में, थ्री वन जा थ्री, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, कॉमन का मतलब होता है दोनों में डिवाइड देना। इन फैक्टराइजेशन मेथड में ये दोनों टर्म हमेशा आपकी सेम आएंगी, इन दोनों को एक साथ लिख देना है, ठीक है। तो मैंने इन दोनों के साथ लिख दिया एक्स माइनस में एट और एक्स माइनस एक्स और जो इसके बाहर में है इस नंबर को एक साथ लिख देना है। जब हम फैक्टराइजेशन करते हैं तब एक्स माइनस में एट तीनों मल्टीप्लाई में है, किसमें है मल्टीप्लाई में। एक्स माइनस एट से एक्स माइनस एट डिवाइड देंगे तो वन आ जाएगा, यहाँ बचा फोर एक्स इंटू में एक्स प्लस में थ्री। फाइनली आंसर हमारा ये हो जाएगा फोर एक्स इंटू में एक्स प्लस में थ्री। अब हम डिस्कस करेंगे example number sixteen. Example number sixteen में हमें दे रखा डिवाइड, इस टर्म में इस टर्म का डिवाइड देना है। Z five z square eighty divide by five z z plus में फोर, ठीक है। देखो दोनों के अंदर फाइव कॉमन आ रहा हमारा, मैंने पाँच कॉमन लिया क्योंकि फाइव का डिवाइड जाए दोनों में। फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, नीचे फाइव जेड, जेड प्लस में फोर, जेड से जेड गया, फाइव से फाइव गया, चलो इनका काम तो हो गया, डिवाइड देंगे वन आ गया। जेड स्क्वायर सिक्सटीन को हम लिख सकते हैं फोर का स्क्वायर, जेड प्लस में फोर आ गया। अब यहाँ पर हमारा फॉर्मूला ओपन होगा a square minus b square, जिसके अकॉर्डिंगली हम एक बार प्लस में ओपन करते हैं, एक बार माइनस में ओपन करते हैं। अब ए की जगह में क्या यूज़ करना है, जेड को, बी की जगह में किसको यूज़ करना है, फोर को। तो यहाँ लिखा जेड प्लस फोर, एक बार प्लस में एक बार माइनस में, नीचे जेड प्लस में फोर आया, ये से कैंसिल हो गया, कितना बचा जेड माइनस में फोर,
ये इसका सॉल्यूशन हो जाएगा।
क्लियर। इसी के साथ हमारा एग्जाम्पल नंबर सिक्सटीन यहाँ पे कंप्लीट होता है और हमारा चैप्टर भी यहाँ पे कंप्लीट होता है। तो उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, bye bye, thank you.